नमस्कार दोस्तों, Commerce Dada में आपका स्वागत है। और आज हम लोग देखने वाले हैं condition of short workings recoupment adjustment. बहुत सारे स्टूडेंट ये होते हैं जो डायरेक्ट क्वेश्चन देखते हैं और क्वेश्चन को बनाना स्टार्ट कर देते हैं। और उनको समझना चाहिए क्वेश्चन, पहले आप समझिए कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। जैसे अगर क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि short workings of any year will be recouped in the next oblique subsequent oblique following years, तो आप ये देखेंगे कि किस ईयर में शॉर्ट वर्किंग हुआ है। अगर किसी ईयर में शॉर्ट वर्किंग हुआ है तो उसको रिक्यूब करने के लिए क्वेश्चन में ऑलरेडी पहले से दिया हुआ है। तो उसमें यह दिया हुआ है कि आप इस ईयर के नेक्स्ट ईयर में आप इसको रिक्यूब कर सकते हैं। तो शॉर्ट वर्किंग अगर होता है किसी भी ईयर में तो आप नेक्स्ट ईयर में उसका रिकवर कर सकते हैं। लेसी और लेसर के बीच में ये एक एग्रीमेंट के तहत होता है। दोस्तों, रॉयल्टी चैप्टर को देखकर बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं इस तरह से बताऊंगा आपको रॉयल्टी चैप्टर कि बिल्कुल A to Z आपको सभी समझ में आ जाएंगे। तो जैसे जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ, बिल्कुल आपको वैसे ही देखने की ज़रूरत है और बिल्कुल आप सॉल्व करोगे इस क्वेश्चन को, मेरा ये 100% दावा है। तो कंडीशन नंबर 2 में हम लोग देखेंगे short workings will be recouped in the first 2 years 3 years of the base. कहने का मतलब यह है कि अगर किसी भी ईयर में शॉर्ट वर्किंग होता है तो उसका रिक्यूपमेंट जो होगा वो फर्स्ट 1 ईयर, फर्स्ट 2 ईयर या फर्स्ट 3 ईयर्स के बेस पे होगा और ये क्वेश्चन में ऑलरेडी पहले से दिया हुआ रहेगा। और जो शॉर्ट वर्किंग अगर रिक्यूप नहीं हो पाता है, ऐसे शॉर्ट वर्किंग जो है unrecouped short working will be transfer to profit and loss account, यानी कि जो शॉर्ट वर्किंग रिक्यूप नहीं हो पाया उसको हम लोग पीएल में ट्रांसफ़र कर देंगे। कंडीशन थर्ड देखेंगे, ओनली 50% और 60% of the short workings will be recouped. कहने का मतलब ये है कि शॉर्ट वर्किंग जो रिक्यूब होगा ओनली 50% और 60%, यानी कि क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा कि केवल 50% या 60% ही शॉर्ट वर्किंग जो है रिक्यूब कर पाएगा, यानी कि जो भी अनरिक्यूब्ड शॉर्ट वर्किंग है जो रिक्यूब नहीं हो पाया है, अगर उसको रिक्यूब करना होगा यानी कि रिकवर करना होगा तो 50% या 60% ही कर सकते हैं, यानी कि नेक्स्ट ईयर या उसके सब्सिक्वेंट ईयर या किसी भी ईयर जब भी करना हो तो 50% या 60% ही हम लोग कर पाएंगे रिकवर, ऐसा कंडीशन में दिया हुआ रहेगा।
दोस्तों हम लोग जानते हैं कि रॉयल्टीज़ जो होता है वो टू टाइप्स होते हैं इसके रॉयल्टीज़ के, यानी कि एक जो होता है विदाउट मिनिमम रेंट और दूसरा जो होता है विथ मिनिमम रेंट। तो विदाउट मिनिमम रेंट से हमें कोई मतलब नहीं है, विथ मिनिमम रेंट जो है उससे ही हमें मतलब है। तो विथ मिनिमम रेंट यानी कि जो मिनिमम रेंट दिया हुआ रहता है, यानी कि लेसी और लेसर के बीच में एक एग्रीमेंट होता है और इस एग्रीमेंट में ये होता है कि लेसर अपना फ्यूचर देखते हुए एक मिनिमम रेंट तय करते हैं कि भाई अगर मान लिया जाए कि मिनिमम रेंट हम इतना तय कर लेंगे तो हमें इन फ्यूचर इन केस किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी या कोई लॉस नहीं होंगे। इसलिए लेसर जो है लेसी को ये एग्रीमेंट में पहले ही कह देता है कि भाई मिनिमम रेंट जो है मुझे इतनी चाहिए, यानी कि 50,000, 60,000, 1 लाख, जो भी मिनिमम रेंट वो फिक्स कर देता है और उन दोनों के बीच एक एग्रीमेंट हो जाता है। उसके बाद मिनिमम रेंट में क्या है, to recoup short working without any limitation of time और दूसरा जो है to recoup short working within a limited time. तो इसमें दो कंडीशन है। फर्स्ट कंडीशन है कि शॉर्ट वर्किंग अगर होता है किसी भी ईयर में, अगर शॉर्ट वर्किंग होता है तो उसका एक लिमिट दे दिया रहेगा कि इस टाइम में आप उसको शॉर्ट वर्किंग को रिक्यूब कर सकते हैं। अगर शॉर्ट वर्किंग रिकवर नहीं हो पाता है उस ईयर में तो वो जो शॉर्ट वर्किंग जो है अनरिक्यूब्ड शॉर्ट वर्किंग वो ट्रांसफ़र होके पीएल में चला जाता है, यानी कि लेसी के लिए वो लॉस हो जाता है। और सेकेंड कंडीशन में जो है to recoup short working within a limited time, यानी कि एक लिमिटेड टाइम लिमिट में आपको शॉर्ट वर्किंग रिक्यूब करना है। तो दोनों कंडीशन हम लोग देखेंगे, जैसे जैसे क्वेश्चन हम लोग देखेंगे वैसे वैसे ये सब कंडीशन आते जाएंगे। इलस्ट्रेशन नंबर 1 देखेंगे। A company takes a lease of mine for a term of 4 years from 1 January 2009, paying a minimum rent of rupees 10,000 per annum, merging in a royalty of 50 paise per ton of coal raised. The lease contains a provision to the effect that if the minimum rent paid in any year exceeds the royalty for the year, the amount of the excess may be recouped by the coal company out of the royalty payable in the following years only. The coal is raised as under: year 2009 2000 ton, year 2010 12,000 ton, year 2011 24,000 ton, year 2012 30,000 ton. Pass the journal entries necessary to record these transactions in the books of the coal company and show the amounts in the profit and loss account and balance sheet of each year.
जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक कंपनी 1 जनवरी 2009 को एक माइन, जिसको हम लोग खान कहते हैं, को 4 साल के लिए यानी 4 इयर्स के लिए लीज पर लिया, जिसका minimum rent per year 10,000 rupees था। रॉयल्टी निकाले हुए कोयले पे 50 पैसा पर टन था, यानी कि जो रॉयल्टी अमाउंट निकलेगा वो 50 पैसा पर टन के हिसाब से निकलेगा। लीसी और लेसर के बीच में यह एक एग्रीमेंट था कि यदि किसी year minimum rent actual royalty से अधिक होगी तो इस सरप्लस या एक्सेस अमाउंट को कंपनी द्वारा केवल आगे आने वाले वर्ष यानी कि नेक्स्ट ईयर में रॉयल्टी पेबल अमाउंट से पूरा किया जा सकेगा। यानी कि जो शॉर्ट वर्किंग होगा उसको हम लोग नेक्स्ट ईयर में उसका रिक्यूपमेंट करेंगे। किस ईयर में कितना कोयला निकला है, यानी कि the coal is raised as under. Year 2009 में जो है 2000 टन, ईयर 2010 में 12,000 टन, ईयर 2011 में 24,000 टन और ईयर 2012 में 30,000 टन। तो फिर क्वेश्चन में दिया हुआ है pass the journal entries necessary to record these transactions in the books of the coal company and show the amounts in the profit and loss account and balance sheet of each year। यानी कि कोयला कंपनी के पुस्तक में, यानी कि कोयला कंपनी के जो बुक में है, हम लोग जर्नल एंट्री करेंगे और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएंगे और बैलेंस शीट दिखाएंगे, यानी कि उस ईयर का बैलेंस शीट बनाएंगे, यानी 3 साल या 4 साल जो भी ईयर है उसका हम लोग बैलेंस शीट बनाएंगे। क्वेश्चन को अच्छे तरीके से पढ़ने के बाद हम लोग ये देखेंगे कि क्वेश्चन में क्या कह रहा है। क्वेश्चन में ये कह रहा है कि आपको जर्नल एंट्री करना है, pass the necessary journal entries, और कोल कंपनी के बुक में जर्नल एंट्री करनी है और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना है और balance sheet of each year, यानी कि 4 इयर्स का बैलेंस शीट बनेगा। तो हम लोग ये देखेंगे कि सबसे पहले जो रॉयल्टी अकाउंट में बनाया जाता है वो analytical table बनाया जाता है, यानी कि एनालिसिस ऑफ रॉयल्टीज़ पेएबल, कि कितना अमाउंट रॉयल्टीज़ का कितना अमाउंट निकलेगा और कितना पेमेंट करना है, इसका एक हम लोग analytical table बनाएंगे। तो टेबल बनाने के लिए आप लोग 10 कॉलम खींच लीजिए, यानी कि सबसे पहले जो कॉलम होगा वो ईयर का होगा, सेकंड कॉलम जो होगा आउटपुट यानी output per tons, third column actual royalties, fourth column होगा मिनिमम रेंट का और फिफ्थ कॉलम जो होगा वो एक्सेस वर्किंग का होगा।
और उसके बाद शॉर्ट वर्किंग्स सिक्स्थ कॉलम जो होगा सफर्ड, सेवन्थ कॉलम रिक्यूब्ड, आठवां कॉलम जो होगा unrecouped short working transfer to profit and loss का, और नौवां कॉलम जो होगा नाइन्थ कॉलम कैरी फॉरवर्ड का होगा, और 10वां कॉलम जो होगा 10th वाला कॉलम वो अमाउंट पेबल का होगा। तो ये कॉलम आप लोग खींच लीजिए, बना लीजिए और इसमें सब आप लोग लिख लीजिए year output, actual royalties, minimum rent, excess working, suffered, recouped, unrecouped short working, transfer to PL, carry forward, amount payable. उसके बाद सबसे पहले हम लोग ईयर 2009 का देखेंगे, यानी कि ईयर 2009 में जो है आउटपुट 2000 टन है। तो ईयर में आप लोग पहले लिख लीजिए ईयर 2009, 2010, 2011, 2012 और आउटपुट दिया हुआ है। तो आउटपुट जो टन दिया हुआ है, पर टन दिया हुआ है, तो 2000 टन, 12,000 टन, 24,000 टन, 30,000 टन, यानी यहाँ तक आप लोग लिख लीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर एक्चुअल रॉयल्टीज़ जो है वो हम लोग निकालेंगे और क्वेश्चन में एक्चुअल रॉयल्टीज़ का दिया हुआ है कि 50 पैसा पर टन, यानी कि पर टन में 50 पैसा पर टन दिया हुआ है। तो 2000 टन का जो 50 पैसा पर टन के हिसाब से 1000 रॉयल्टी निकलेगा। रॉयल्टीज़ अमाउंट जो आएगा वो 1000 आएगा, क्योंकि 50 पैसा पर टन बता रहा है। तो 2000 का 1000 आएगा और 2010 में 12,000 आउटपुट टन है तो उसका 6000 एक्चुअल रॉयल्टीज़ अमाउंट आएगा। और 2011 में 24,000 है तो 12,000 और 2012 में 30,000 आउटपुट है तो उसका अमाउंट निकलेगा 15,000। और मिनिमम रेंट के कॉलम में आप लोग जो अमाउंट दिया हुआ है 10,000 10,000 हर ईयर में 10,000 लिख दीजिए। यहाँ तक आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। दिक्कत आप लोगों को जो होगी वो आगे वाले कॉलम में, यानी कि excess working, suffered, recouped, unrecouped short working, transfer to PL, carry forward, amount payable. तो अब हम लोग सफर्ड वाले कॉलम में देखेंगे और ईयर हम लोग 2009 देख रहे हैं। तो ईयर 2009 में फर्स्ट में जो है 2000 टन है आउटपुट और एक्चुअल रॉयल्टी जो निकला है 1000 है और मिनिमम रेंट जो कोल कंपनी जो पे कर रही है मिनिमम रेंट वो 10,000 है। और तो इसमें हम लोग ये देखेंगे कि मिनिमम रेंट से एक्चुअल रॉयल्टी ज़्यादा है या कम है। तो हम लोग ये देख रहे हैं कि मिनिमम रेंट ज़्यादा है और एक्चुअल रॉयल्टी जो है वो 1000 है और मिनिमम रेंट 10,000 है। तो शॉर्ट वर्किंग यानी कितने का शॉर्ट कर गया, 9,000 का। तो हम लोग सफर्ड वाले कॉलम में 9,000 लिखेंगे।
उसके बाद हम लोग रिक्यूब्ड में कुछ नहीं लिखेंगे और अनरिक्यूब्ड शॉर्ट वर्किंग में भी कुछ नहीं लिखेंगे, और कैरी फॉरवर्ड में जो है ये 9,000 रुपया हम लोग लिखेंगे, क्योंकि ये जो है शॉर्ट कर गया है और यही 9,000 फिर नेक्स्ट ईयर में भी मतलब कि कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। और रेंट पेमेंट जो हम लोग करेंगे यानी कि अमाउंट पेएबल जो है 10,000 ही लिखेंगे उस कॉलम में। उसके बाद हम लोग 2010 ईयर 2010 देखेंगे, आउटपुट है 12,000, एक्चुअल रॉयल्टी क्या निकला है 6,000 और मिनिमम रेंट कितना दे रहे हैं 10,000। तो सफर्ड कितने का किया यानी कि शॉर्ट वर्किंग कितने का हुआ 4,000 का, क्योंकि एक्चुअल रॉयल्टी मिनिमम रेंट से कम है, तो 10,000 माइनस 6,000 करेंगे तो अमाउंट आएगा 4,000। और 4,000 जो है वो हम लोग सफर्ड वाले कॉलम में लिखेंगे। और उसके बाद क्वेश्चन में जो दिया हुआ है कि आपका जो शॉर्ट वर्किंग अमाउंट है वो नेक्स्ट ईयर में रिक्यूब करेगा, तो कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर शॉर्ट वर्किंग अमाउंट यहाँ पे भी शॉर्ट वर्किंग यानी सफ़र कर गया है अमाउंट, इसलिए टोटल अमाउंट यानी कि 9,000 रुपया जो सफ़र किया था फर्स्ट साल में वो अनरिक्यूब्ड हो जाएगा, यानी कि राइट ऑफ कर देंगे 9,000 रुपया को और उसको हम लोग ट्रांसफ़र कर देंगे पीएल में। एक भी अमाउंट हम लोग रिक्यूब नहीं कर पाए क्योंकि यहाँ पर भी रॉयल्टी एक्चुअल रॉयल्टी जो थी वो कम थी 2010 में भी। तो यहाँ पे जो 4,000 सफ़र किया है यही 4,000 कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, क्योंकि 9,000 रुपया जो था वो तो अनरिक्यूब्ड हो गया, इसलिए यहाँ पे 9,000 जो भी अमाउंट थे 9,000 ख़त्म हो गया, उसका कोई मतलब नहीं है। तो 4,000 अमाउंट जो है वो कैरी फॉरवर्ड होके नेक्स्ट ईयर के लिए चला जाएगा, क्योंकि 4,000 जो है सफ़र किया है। और अमाउंट पेबल जो है वो 10,000 रुपीज़ ही होंगे। यहाँ पे रेंट हम लोग 10,000 ही देंगे क्योंकि मिनिमम रेंट है 10,000। उसके बाद ईयर 2011 में देखेंगे, आउटपुट है 24,000, एक्चुअल रॉयल्टी है 12,000 और मिनिमम रेंट है 10,000, यानी कि एक्सेस वर्किंग, यानी कि एक्सेस वर्किंग जो अमाउंट निकलेगा 12,000 माइनस 10,000 करेंगे तो 2,000 आएगा। तो सफर्ड वाले कॉलम में कुछ नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर एक्सेस हुआ है। और यहाँ पे रिक्यूब्ड रिकवर यानी कि 2,000 रुपया जो है रिकवर हो जाएगा, यानी कि रिक्यूब्ड हो जाएगा। तो 4,000 में 2,000 रिक्यूब हो गया, तो अनरिक्यूब कितना हुआ 2,000 रुपीज़, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि नेक्स्ट ईयर में ही आपको रिक्यूब करना है। तो भाई 2,000 रुपया अधिक है, एक्चुअल रॉयल्टी हमारा जो मिनिमम रेंट से है 2000 अधिक है, तो वो 2000 रुपया जो अधिक है वही हमारा रिक्यूब करेगा, उसके अलावा कोई अमाउंट रिक्यूब नहीं होगा। इसलिए 4000 में 2000 माइनस करेंगे तो 2000 जो अमाउंट है वो अनरिक्यूब्ड हो जाएगा और वही अनरिक्यूब्ड शॉर्ट वर्किंग जो है पीएल में ट्रांसफ़र हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर कैरी फॉरवर्ड में नील हो जाएगा, यानी कि कुछ नहीं बचेगा, क्योंकि 4000 था, सफर्ड किया हुआ था पिछले ईयर में और इस साल में एक्सेस वर्किंग 2000 हो गया, तो 4000 में तो 2000 रिक्यूब कर गया, तो 2000 रिक्यूब करने के बाद बचा 2000, वो अनरिक्यूब्ड हो गया, यानी कि उसको हम लोग रिकवर नहीं कर पाए, तो इसलिए यहाँ पर नील हो जाएगा, कैरी फॉरवर्ड में कुछ नहीं बचेगा। और अमाउंट पेबल जो होगा, यानी कि रेंट जो पेमेंट होगा रेंट का, वो 10,000 होगा। और ईयर 2012 में आउटपुट है 30,000 और एक्चुअल रॉयल्टी है 15,000 और मिनिमम रेंट के कॉलम में 10,000 है। तो यहाँ पर जो एक्सेस वर्किंग है, यानी कि 15,000 माइनस 10,000 इक्वल टू 5,000 जो है वो एक्सेस वर्किंग है। तो यहाँ पे ना सफ़र कर रहा, ना रिक्यूब कर रहा, ना अनरिक्यूब कर रहा, कुछ नहीं कर रहा है, तो कैरी फॉरवर्ड जा रहा है। तो इसलिए यहाँ पे जो हम लोग रेंट का अमाउंट लिखेंगे वो 15,000 लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई रिक्यूपमेंट वाला तो है नहीं। In the year 2012 full amount of rupees 15,000 has been paid to the landlord because there is no balance in short working for recoupment. तो रिक्यूपमेंट के लिए कोई भी शॉर्ट वर्किंग अमाउंट नहीं है कि हम लोग उसका रिक्यूप करें, इसलिए टोटल जो 15,000 अमाउंट होगा वही रेंट पेड होगा 15,000, which ever is higher, यानी कि लास्ट वाले में कॉलम में जो होगा मिनिमम रेंट और actual royalty whichever is higher, तो 15,000 का अमाउंट जो है वो हायर है, इसलिए यहाँ पर 15,000 जो अमाउंट है वो रेंट पे होगा 15,000। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अब हम लोग जर्नल एंट्री करेंगे। Journal entries in the books of coal company. Coal company के बुक्स में जर्नल एंट्री करेंगे। तो जैसे जर्नल एंट्री में जो कॉलम खींचा जाता है, बनाया जाता है, आप कॉलम खींच लीजिए, date, particulars, LF, amount, amount और ईयर जो है 2009 का ईयर लेंगे क्योंकि 4 साल का है, तो 2009, 2010, 2011, 2012। सबसे पहले हम लोग ईयर 2009 का लेंगे और डेट लेंगे 31/12 को, यानी कि जब भी हम लोग खाता क्लोज करते हैं तो हर साल के लास्ट महीने के लास्ट दिन पे हम लोग करते हैं, यानी कि 2009 का ईयर है और 31 तारीख है और 12वां महीना, यानी कि दिसंबर में, अगर कैलेंडर ईयर में है तो दिसंबर में करेंगे, अगर फाइनेंशियल ईयर है तो 31 मार्च को क्लोज करेंगे। तो 31/12 को हम लोग एंट्री करेंगे।
Royalties account debit, short workings account debit to landlord account. तो जर्नल एंट्री करने से पहले आप लोग एनालिसिस ऑफ रॉयल्टीज़ पेबल वाला जो टेबल मैंने बताया था वो अपने पास रखिएगा, क्योंकि उसको रखने के बाद ही आप जर्नल एंट्री आसानी से कर सकते हैं। ईयर 2009 में analytical table में आप देखिए, ईयर 2009 में आउटपुट 2000 टन था और एक्चुअल रॉयल्टी जो निकली थी वो 1000 और मिनिमम रेंट 10,000 था और शॉर्ट वर्किंग अमाउंट जो हुआ था वो 9,000 का था। तो हम लोग जब जर्नल एंट्री करेंगे, royalties account debit, short workings account debit to landlord. Royalties account debit तो होगा ही होगा और शॉर्ट वर्किंग्स अकाउंट डेबिट इसलिए होगा क्योंकि इसमें actual royalty minus minimum rent हम लोग करते हैं तो वो शॉर्ट वर्किंग का अमाउंट आता है। जब मिनिमम रेंट से एक्चुअल रॉयल्टी कम होती है तभी शॉर्ट वर्किंग होता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर शॉर्ट वर्किंग का अमाउंट जो है उसको डेबिट करेंगे। तो रॉयल्टीज़ 1000 रुपये का था और शॉर्ट वर्किंग्स का जो अमाउंट था वो 9000 का था, यानी कि शॉर्ट कर गया 9000। और लिखेंगे टू लैंडलॉर्ड, लैंडलॉर्ड में 10,000 अमाउंट लिखेंगे, यानी कि 9000 प्लस 1000 करेंगे तो 10,000 होगा। और नरेशन लिखेंगे being royalties earned and short workings to be paid to the landlord. उसके बाद फिर 31/12 को ही एंट्री करेंगे 2009 में ही लैंडलॉर्ड को पेमेंट करने की एंट्री, यानी कि पहले हम लोग लैंडलॉर्ड को ड्यू करने की एंट्री किए, फिर सेकेंड एंट्री जो करेंगे लैंडलॉर्ड को पेमेंट करने की एंट्री। और आप देख लीजिएगा analytical table में कि 2009 में हमने उसको अमाउंट पेबल में कितना अमाउंट डाला है, यानी कि 10,000 जो मिनिमम रेंट था वही 10,000 उसमें भी लिखा हुआ है। तो इसलिए सेकेंड एंट्री जो हम लोग करेंगे, landlord account debit to bank account rupees 10,000, 10,000 का पेमेंट करना है, इसलिए 10,000 रुपीज़ हम लोग डेबिट में लिखेंगे और 10,000 का अमाउंट क्रेडिट में लिखेंगे और नरेशन लिखेंगे being payment made to the landlord. उसके बाद फिर 31 दिसंबर को एंट्री करेंगे PL account debit to royalties account, यानी कि 1000 रुपया जो रॉयल्टीज़ आई थी, रॉयल्टीज़ अमाउंट, वो रॉयल्टीज़ जो है उसको हम लोग PL में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो PL account debit to royalties account और नरेशन लिखेंगे being the amount of royalties transfer to profit and loss account. उसके बाद फिर हम लोग 2010 में करेंगे एंट्री। 2010 का आप analytical table देखिए कि आउटपुट कितना है, एक्चुअल रॉयल्टीज़ कितना है, मिनिमम रेंट कितना है, शॉर्ट वर्किंग कितना हुआ है, अनरिक्यूब्ड क्या कितना हुआ है और कितना अमाउंट जो है रेंट पेएबल है। तो 2010 में हम लोग देख सकते हैं analytical table से कि 10,000 रुपया मिनिमम रेंट है और 6,000 रुपया एक्चुअल रॉयल्टीज़ निकली है। तो 6,000 एक्चुअल रॉयल्टीज़ है तो सफ़र कर गया 4,000, यानी कि शॉर्ट वर्किंग अमाउंट जो है 4,000 रुपये का है।
और उसके बाद जो है unrecouped short working transfer to PL में जो है 9,000 रुपया है। तो हम लोग 2010 में जो एंट्री करेंगे, फर्स्ट एंट्री जो होगी यानी कि लैंडलॉर्ड को ड्यू करने की एंट्री, तो royalties account debit, short workings account debit to landlord account. तो रॉयल्टीज़ में कितना अमाउंट निकला है 6,000 रुपया, तो 6,000 रुपया हम लोग रॉयल्टीज़ में रॉयल्टीज़ अकाउंट के सामने लिखेंगे। और शॉर्ट वर्किंग में कितने का शॉर्ट हो गया है तो 10,000 माइनस 6,000 करेंगे तो 4,000 रुपया। और टू लैंडलॉर्ड यानी कि रेंट पेबल जो है वो 10,000 रुपया है, इसलिए हम लोग टू लैंडलॉर्ड लिखेंगे 10,000, 6,000 प्लस 4,000 इक्वल टू 10,000। तो नरेशन लिखेंगे being royalties earned and short working to be paid to the landlord. और उसके बाद फिर 31/12 को सेकेंड एंट्री जो करेंगे लैंडलॉर्ड को पेमेंट करने की एंट्री, यानी कि लैंडलॉर्ड को जो है 10,000 एनी हाउस का पेमेंट होना है, चाहे आपका काम हो या ना हो, क्योंकि मिनिमम रेंट उतना अमाउंट है, इसलिए हम लोग 10,000 यहाँ पर लिखेंगे। Landlord account debit to bank account और नरेशन लिखेंगे being payment made to the landlord. उसके बाद थर्ड एंट्री जो हम लोग करते हैं वो पीएल में ट्रांसफ़र करने की एंट्री करते हैं, लेकिन यहाँ पर पीएल में सिर्फ रॉयल्टीज़ का अमाउंट नहीं होगा, यहाँ पर शॉर्ट वर्किंग भी होगा जो कि अनरिक्यूब्ड हुआ है, जो कि रिकवर नहीं हो पाया, उसको भी हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। तो PL account debit to royalties account to short workings account. तो प्रॉफिट एंड लॉस में 15,000 अमाउंट होगा और रॉयल्टीज़ जो है वो 6,000 का है, जो कि 6,000 रुपया निकला हुआ था रॉयल्टीज़, और शॉर्ट वर्किंग जो कि अनरिक्यूब्ड हो गया था वो 9,000 रुपया था, यानी कि 9,000 प्लस 6,000 करेंगे तो 15,000 रुपया जो है वो पीएल में ट्रांसफ़र करेंगे। और नरेशन लिखेंगे being royalties and unrecouped amount transfer to profit and loss account. उसके बाद हम लोग 2011 में जर्नल एंट्री करेंगे। तो 31/12 को जो जर्नल एंट्री करेंगे royalties account debit to landlord account, यानी कि पहले अमाउंट हम analytical table से देख लेंगे कि अमाउंट जो एक्चुअल रॉयल्टी है वो 12,000 है और मिनिमम रेंट 10,000 है, यानी कि एक्सेस जो है वो 2,000 है, यानी कि यहाँ पे कोई शॉर्ट वर्किंग नहीं है, यहाँ पे एक्सेस वर्किंग है, यानी कि ज़्यादा है, रॉयल्टीज़ का अमाउंट मिनिमम रेंट से ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पे एक्सेस वर्किंग हो गया। इसलिए यहाँ पे जो एंट्री हम लोग करेंगे royalties to landlord, short working ज़्यादा है इसलिए यहाँ पे हम लोग केवल royalties account debit to landlord करेंगे। और कितना है रॉयल्टीज़ 12,000 का है, तो 12,000 डेबिट में और 12,000 क्रेडिट में करेंगे। नरेशन लिखेंगे being royalties earned and payable to landlord. तो मतलब कि लैंडलॉर्ड को ड्यू करने की एंट्री हम लोग कर लिए 2011 में। उसके बाद लैंडलॉर्ड को जब पेमेंट करने की भी एंट्री हम लोग करते हैं तो 31/12 को लैंडलॉर्ड को पेमेंट करने की एंट्री करेंगे। तो landlord account debit to short workings account to bank account. तो यहाँ पे शॉर्ट वर्किंग जो है 2,000 रुपया एक्सेस है, इसलिए यहाँ पे जो शॉर्ट वर्किंग इसलिए हम लोग 2 करेंगे, यानी कि 2,000 रुपया हमने उसे रिकवर कर लिया।
जो मतलब कि हमने एडवांस जो शॉर्ट वर्किंग अमाउंट दिया था पहले, तो उससे 2000 रुपया जो है हम लोग रिकवर कर लिया, यानी कि 4000 रुपया का जो हम लोग दिए हुए थे उसमें से 2000 रिकवर हो गया। तो इसलिए टू शॉर्ट वर्किंग्स यहाँ पे लिखेंगे और टू बैंक अकाउंट लिखेंगे, यानी कि 10,000 रुपया जो है बैंक में जो भाई रेंट पेबल जो है वो 10,000 ही है, तो 10,000 एनी how उसको देना है, तो 10,000 टू बैंक में जाएगा ही जाएगा। तो नरेशन लिखेंगे short working of rupees 2000 is recouped and payment of balance amount to landlord. उसके बाद 31/12 को हम लोग पीएल में ट्रांसफ़र करने की एंट्री करेंगे, तो PL account debit to royalties to short working. अब यहाँ पे हम लोग ये देख लेंगे कि 2011 में जो analytical table बना हुआ है उसमें 2000 हमने रिक्यूब किया था और 4000 रुपया जो प्रीवियस ईयर में जो सफ़र कर रहा था उसमें हमने 2000 का रिक्यूब कर लिया, तो 2000 रुपया जो है अनरिक्यूब्ड है। जो अनरिक्यूब्ड अमाउंट है वो पीएल में हम लोग ट्रांसफ़र कर देंगे, यानी कि PL account debit to royalties account to short working account. तो रॉयल्टीज़ जो अमाउंट निकला है वो 12,000 का है और अनरिक्यूब्ड शॉर्ट वर्किंग अमाउंट जो है वो 2000 का है, यानी कि 2000 रुपये का है। तो 12,000 प्लस 2000 करेंगे तो पीएल में जो जाएगा अमाउंट वो 14,000 का जाएगा। तो उसके बाद हम लोग ईयर 2012 देखेंगे। ईयर 2012 में क्या है कि आउटपुट 30,000 है और 15,000 जो है एक्चुअल रॉयल्टी है और मिनिमम रेंट 10,000 है, यानी एक्सेस वर्किंग हुआ है 5,000। और उसके बाद ना कोई शॉर्ट वर्किंग है, मतलब सफ़र कर रहा, ना रिक्यूब कर रहा, ना अनरिक्यूब्ड है, ना कैरी फॉरवर्ड है, कुछ भी नहीं है। इसलिए हम लोग ये देखेंगे कि एक्चुअल रॉयल्टी और minimum rent whichever is higher, last में जो अमाउंट हायर होता है वही अमाउंट जो होता है वो पेबल अमाउंट में जाता है, तो लैंडलॉर्ड को वही अमाउंट पे होता है, रेंट पे होता है। तो हम लोग 2012 में जो एंट्री करेंगे royalties account debit to landlord करेंगे, यानी कि 15,000 15,000 बीइंग नरेशन लिखेंगे royalties earn and payable to landlord account. फिर 31/12 को landlord account debit to bank करेंगे, जो 15,000 रुपया उसको देना है वही 15,000 रुपया डेबिट करेंगे, फिर 15,000 वही क्रेडिट करेंगे और नरेशन लिखेंगे पेमेंट मेड टू लैंडलॉर्ड। उसके बाद 31/12 को फिर पीएल में ट्रांसफ़र करेंगे, पीएल में वही 15,000 रुपया ट्रांसफ़र होगा, 15,000 डेबिट 15,000 क्रेडिट, यानी PL account debit to royalties account और नरेशन लिखेंगे being the amount of royalties transfer to profit and loss account. अब हम लोग पीएल अकाउंट बनाएंगे और बैलेंस शीट बनाएंगे ईयर 2009 का। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखते हैं for the year ended 31 December 2009। तो 2009 में हम लोग ये देखेंगे कि जर्नल एंट्री हम लोग किए हुए थे, तो उसमें रॉयल्टीज़ का अमाउंट जो है वो पीएल में ट्रांसफ़र किए थे और कितना अमाउंट था तो 1000 रुपया। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे टू रॉयल्टीज़ अकाउंट 1000।
अब बैलेंस शीट देखेंगे ईयर 2009 का as at 31 December 2009। Short workings लिखेंगे 9000। शॉर्ट वर्किंग अमाउंट जो 9000 लिखेंगे वो एसेट यानी कि एसेट वाले कॉलम में लिखेंगे, लायबिलिटीज़ में कुछ भी नहीं है, तो केवल एसेट वाले में जो है 9000 अमाउंट जो आएगा वो लिखेंगे शॉर्ट वर्किंग, यानी कि शॉर्ट वर्किंग जो है लीजी ने एडवांस के रूप में दिया था, तो इसलिए short working amount asset side में हम लोग 9000 रुपया लिखेंगे 2009 में। फिर ईयर 2010 का पीएल अकाउंट देखेंगे तो ईयर 2010 में जो है पीएल में हम लोग रॉयल्टीज़ और शॉर्ट वर्किंग दोनों को ट्रांसफ़र किए हुए थे, तो रॉयल्टीज़ अमाउंट जो था वो 6000 का था और शॉर्ट वर्किंग अमाउंट जो था वो 9000 का था, तो 6000 प्लस 9000 इक्वल टू टोटल 15,000। तो पीएल में हम लोग ये ट्रांसफ़र कर देंगे। फिर बैलेंस शीट 2010 का बनाएंगे तो यहाँ पे शॉर्ट वर्किंग अमाउंट जो है वो 4000 आएगा, क्योंकि 4000 का शॉर्ट वर्किंग उसने एडवांस पेमेंट किया हुआ था, इसलिए 4000 अमाउंट यहाँ पर शॉर्ट वर्किंग का अमाउंट आएगा। ईयर 2011 का हम लोग पीएल अकाउंट देखेंगे तो ईयर 2011 में हम लोग जर्नल एंट्री किए हुए थे, PL account debit to royalties to short working account। तो यहाँ पे हम लोग to royalties to short working करेंगे, 12,000 प्लस 2,000। तो पीएल अकाउंट इस तरह से हम लोग क्लोज करेंगे। 2011 में जो है बैलेंस शीट हम लोग नहीं बनाएंगे क्योंकि कोई शॉर्ट वर्किंग वाला कोई अमाउंट नहीं है, मतलब कि कुछ एसेट्स वगैरह कुछ है नहीं, इसलिए हम लोग बैलेंस शीट नहीं बनाएंगे 2011 में। और 2012 में भी बैलेंस शीट नहीं बनेगा, सिर्फ पीएल अकाउंट बनेगा और पीएल में जो रॉयल्टीज़ का जो 15,000 अमाउंट था वही अमाउंट हम लोग ट्रांसफर करेंगे टू रॉयल्टीज़ अकाउंट 15,000। दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।